नमस्कार दोस्तों, Indias Farming में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो पे हम लोग को Button Mushroom की फार्मिंग कैसे करेंगे उसके बारे में जानकारी लेंगे। Button Mushroom कैसे खेती करते हैं, शुरू से अंत तक हर एक छोटी छोटी चीज़ को आज हम लोग प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे। और उसके साथ साथ आपको Button Mushroom में जो भी एक्टिविटी होता है, क्या क्या समस्या होता है, मार्केटिंग कैसे करेंगे, बटन फार्मिंग अगर आप करते हैं तो आपको क्या क्या सेटअप रहना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर रहना चाहिए, पूरी इन्फॉर्मेशन ये वीडियो पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, बिना देरी करते हुए हम लोग जो फार्म का ओनर है उनसे मिलते और उनसे पूरी इन्फॉर्मेशन लेते।
हेलो एवरीवन, मैं हूं विराज गीते और आप अभी वैष्णवी हाईटेक एग्रो के मशरूम प्रोडक्शन फार्म में कैसे मशरूम प्रोडक्शन होता है ये देखेंगे। हम लोगों ने वैष्णवी हाईटेक एग्रो 2015 में स्टार्ट किया था और मेरे पिताजी ने मशरूम प्रोडक्शन में 2015 में फर्स्ट एंटर एंटर किया और मैं अभी दो सालों से उन्हें मशरूम प्रोडक्शन में क्या-क्या टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस हो सकती है इसके लिए असिस्ट कर रहा हूँ। मेरा बैकग्राउंड है, मैंने बैचलर्स कंप्यूटर इंजीनियरिंग में किया और मास्टर्स भी कंप्यूटर साइंस में किया और अभी मैं मशरूम प्रोडक्शन में टेक्नोलॉजी का के, की कैसी सहायता ली जा सकती है इसके लिए रिसर्च कर रहा हूँ और उसी में हाथ बटा रहा हूँ अपने पिताजी का। लेकिन आज हम देखेंगे कि ट्रेडिशनल mushroomfarming कैसी होती है। अभी हम फ़िलहाल रेडी मशरूम देख रहे हैं, लेकिन इस पीछे क्या-क्या प्रोसेसेस होते हैं और उनमें क्या-क्या होता है इस बारे में जानकारी दूंगा। आप अगर जो पहले बैग देखते हो तो उसमें आपको देख, देखने मिलता है कि नीचे कंपोस्ट है और ऊपर केसिंग लेयर है और उनके ऊपर रेडी मशरूम्स है। लेकिन इनके पीछे, ये उगाने के पीछे क्या-क्या एक्टिविटीज़ होती है, क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर लगता है और उन एक्टिविटीज़ को कैसे किया जाता है, इस बारे में हम आगे चल के देखेंगे इस वीडियो में। अभी हम कंपोस्ट यार्ड में खड़े हैं और हम जानकारी लेंगे कि हम कंपोस्ट प्रिपरेशन कैसे करते हैं, क्या-क्या फेजेस होते हैं कंपोस्ट प्रिपरेशन में और वो रेडी कंपोस्ट फिर हम जब ग्रोइंग रूम में लेके जाते हैं तब उसका स्टे, स्टे, स्टेटस क्या होता है। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम रॉ मटेरियल्स के बारे में बात करेंगे। कंपोस्ट बनाने के लिए हमें लगता है बगैस या फिर वीट स्ट्रॉ, फिर लगता है जिप्सम, चिकन मैन्योर और यूरिया। तो इन सब चीज़ों को हम पहले मिक्सिंग करते हैं और इन्हें करेक्ट प्रोपोर्शंस में मिक्स करना होता है। अभी हम हमारे फार्म के बारे में जानकारी देंगे। तो ड्राई वेट के हिसाब से 25 टन अगर हमें रेडी कंपोस्ट बनाना है तो ड्राई वेट के हिसाब से 9 टन बगैस लेना है, 6 टन चिकन मैन्योर लेना है, 800 किलो जिप्सम लेना है और 100 किलो यूरिया लेना है। तो इस सब रॉ मटेरियल को हम लोग इस एरिया में जेसीबी की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, उसे पानी मार के वेट कर देते हैं ताकि वो फेज़ वन के लिए रेडी हो पाए। और फिर वही मटेरियल जब रेडी होता है हम उसे फेज़ वन बंकर्स में डाल के फ़ेज़ वन बंकर्स में डाल के एरोबिक डिकम्पोजिशन के लिए ले लेते हैं। तो यहाँ पे फ़ेज़ वन की जो प्रोसेस होती है वो लगभग बारह दिनों की होती है। वहाँ पे हम कंपोस्ट बंकर्स में डालते हैं और चार टर्निंग लेते हैं उसकी। टर्निंग इसलिए लेते हैं ताकि कंपोस्ट अच्छी तरह से प्रिपेयर हो जाए, जो एरोबिक डिकम्पोजिशन होना है वो सब तरीके से एक समान हो जाए, इस कारण हम टर्निंग लेते हैं। तो वो टर्निंग किस, कैसे लेते हैं उस बारे में थोड़ा और जानकारी देता हूँ। हम लोग जब पहले कंपोस्ट फिलअप करते हैं बंकर्स में, उसके बाद दो दिन रेस्ट लेके पहली टर्निंग लेते हैं, फिर सेकंड टर्निंग के लिए वापस दो दिन रेस्ट लेके टर्निंग लेते हैं। टर्निंग जो है वो हम ये जो खुला एरिया है उसमें करते हैं, मतलब इस जो कंपोस्ट डाला है बंकर्स में वो बाहर निकाल के खुले एरिया में लेके आते हैं, उसे अच्छी तरीके से हम लोग टर्न करते हैं ताकि सेम कंपोस्ट, मतलब नीचे का जो कंपोस्ट है वो नीचे ही ना रहे, वो उसे ऊपर ले ले लेके आ, आ सकते हैं हम और अच्छी तरीके से सब जग सब सब जगहों से डिकम्पोजिशन, एरोबिक डिकम्पोजिशन हो सकता है। तो हम लोगों ने फ़ेज़ वन देख लिया है अभी। फ़ेज़ वन में जब कंपोस्ट रेडी होता है हम उसे फ़ेज़ टू में लोड करते हैं। तो फ़ेज़ टू के जो टनल्स है वो यहीं पे है साइड में। फ़ेज़ वन का कंपोस्ट रेडी होने के बाद हम लोग वापस जेसीबी की मदद से फ़ेज़ टू में लोड कर देते हैं। तो ये एक फ़ेज़ टू के हमारे फ़ेज़ टू के टनल का एक एग्जाम्पल है। तो ये एक हमारे फ़ेज़ टू के टनल का एग्जाम्पल है। वो हम लोगों ने phase one ready compost phase two में डाला है ताकि उसे हम अच्छी तरीके से पैस्चराइज कर सके और कंडीशन कर सके। तो फ़ेज़ टू का जो आउटपुट होने वाला है वो हमारा रेडी कंपोस्ट होने वाला है मशरूम ग्रोइंग के लिए। तो फ़ेज़ टू में हम कंपोस्ट को पैस्चराइज करते हैं ताकि जो भी कंपीटिंग फंगाई है या फिर नेमाटोड्स है उन्हें ख़त्म करने के लिए, और कंडीशन करते हैं ताकि अमोनिया पूरी तरीके से निकल जाए, क्योंकि ज़्यादा अमोनिया होने के कारण मशरूम आ मशरूम उगने में भी दिक्कत हो सकती है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि फ़ेज़ टू ख़त्म होने तक अमोनिया पूरा निकल जाना चाहिए। तो हम लोग अभी देखते हैं कि रेडी कंपोस्ट जो होता है फ़ेज़ टू का, वो हम ग्रोइंग के लिए कैसे बैग्स में फिलअप करते हैं। तो मशरूम कंपोस्ट जब रेडी होता है फ़ेज़ टू से, तो हम ऐसे पॉलीथीन बैग्स में उसे फिलअप करते हैं। इन पॉलीथीन बैग्स में हम फ़ेज़ टू का रेडी कंपोस्ट और स्पॉन मिक्स करते हैं ताकि ये बैग्स रेडी हो जाता है ग्रोइंग रूम में लेके जाने के लिए, जहाँ पे मशरूम को अच्छे एनवायरनमेंट में रखा जाता है, एक्चुअली अच्छे सही एनवायरनमेंट में रखा जाता है अराउंड फोर्टी टू फिफ्टी डेज़, ताकि Button Mushroom रेडी हो जाए। तो फ़ेज़ टू ने फ़ेज़ टू में हम लोगों ने सात दिन कंपोस्ट को प्रिपेयर किया है। इस दौरान टनल कम्प्लीटली शट रहता है और एयर रिसर्कुलेट होती रहती है टनल्स में से, और टनल्स में नीचे होल्स रहते हैं जिससे एयर रिसर्कुलेट हो पाए, और ये हमने यहाँ पे टनल में डक्ट बना दिया है ताकि एयर रिसर्कुलेशन अच्छी तरीके से हो जाए। ऊपर हम लोगों ने मोटर्स लगाए हुए हैं ताकि एयर रिसर्कुलेट किया जाए।
और इस प्रोसेस में हम लोग पैस्चराइज करते हैं और टेम्परेचर्स काफ़ी हाई हाई टेम्परेचर्स पे लेके जाते हैं ताकि जो भी कंपीटिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या फिर फंगाई है उसे ख़त्म किया जा पाए। तो फ़ेज़ टू के रेडी कंपोस्ट में हम लोग स्पॉन मिक्स करके बैग में कंपोस्ट और स्पॉन मिक्स करके डाल देते हैं ताकि वो कंपोस्ट और बैग रेडी हो जाए ग्रोइंग रूम्स के लिए, जहाँ पे हम 40 टू 50 डेज़ बैग्स रखते हैं और सही एनवायरमेंटल कंडीशंस में मशरूम ग्रो करने के लिए रख देते हैं। और हम अभी इस इस, ये जो स्पॉन है उसे कंपोस्ट में कैसे मिक्स करते हैं और बैग कैसे फिलअप करते हैं वो देखते हैं। तो ये जो हम लोगों ने स्पॉन डाला है कंपोस्ट में, इसे अच्छी तरीके से मिक्स किया जाता है और यहाँ पे जैसे बैग्स फिलअप किए हैं ऐसे बैग्स हम लोग फिलअप करते हैं स्पॉन और कंपोस्ट को मिक्स करके। और अभी इसी बैग्स को हमें ग्रोइंग रूम्स में लेके जाना है, जहाँ पे हम इसे सही एनवायरमेंटल कंडीशंस में रखेंगे, जिसके कारण मशरूम को ग्रो होने की सही कंडीशंस मिले। तो अभी हम जाते हैं ग्रोइंग रूम्स की तरफ, जहाँ पे हम रेडी बैग्स कंपोस्ट के और स्पॉन के स्पॉन स्पॉन मिक्स्ड कंपोस्ट के रेडी बैग्स ग्रोइंग रूम्स में रखते हैं ताकि मशरूम ग्रो किया जा सके। तो अभी यहाँ पे हमारे 18 ग्रोइंग रूम्स हैं, जहाँ पे अलग-अलग फेजेस में फ़िलहाल मशरूम की ग्रोथ हो रही है। हम लोग हर एक batch around three to four days के गैप में ग्रोइंग रूम्स में फिलअप करते हैं ताकि प्रोडक्शन हर रोज़ हमें अवेलेबल रह जाए। और ये ग्रोइंग रूम्स में जब हम लोग बैग्स फिलअप करते हैं तो उसका साइकिल अराउंड 50 टू 55 डेज़ का होता है, जिसमें मशरूम अलग-अलग फेजेस में ग्रो होता है और अल्टीमेटली हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो हम लोगों ने जो रेडी कंपोस्ट बैग्स है वो ग्रोइंग रूम में दो शेल्व्स में नाइन लेयर्स में स्टैक किए हैं। तो इस फेज़ में हम यहाँ पे ग्रोइंग रूम्स में पहला फेज़ चालू होता है जो कि है स्पॉन रन का। ये फेज़ चलता है लगभग 12 दिन का और इस 12 दिनों में जो हम लोगों ने स्पॉन मिक्स किया था कंपोस्ट में वो अच्छी तरीके से वो फंगस पूरे कंपोस्ट में फैलने की प्रक्रिया हो जाती है। और ये हम देखेंगे कि आगे वो कैसे दिखता है अगले रूम में, जहाँ पे इसका नेक्स्ट स्टेज फ़िलहाल चालू है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्पॉन जो हमने मिक्स किया था वो किस तरीके से फैला है।
तो यहाँ आप देख सकते हो कि स्पॉन जो मिक्स किया था, ऐसा वाइट फंगस कंपोस्ट में स्प्रेड होना चालू हुआ है। और ये जब स्पॉन 12 दिनों के बाद कंपोस्ट में पूरी तरीके से फैल जाता है, तब ये फ़ेज़ ख़त्म होता है और अगले फ़ेज़ में हम लोग इसे डाल देते हैं, जो कि होता है केसिंग फ़ेज़। तो उस फ़ेज़ में हम लोग कंपोस्ट के ऊपर एक अलग कोकोपिट का लेयर डाल देते हैं, जो कि जिसे बोलते हैं केसिंग लेयर। तो वो जाके देखते हैं हम कैसे दिखता है। तो मशरूम जो हार्वेस्ट कर सकते हैं हम, वो अराउंड ग्रोइंग रूम में आने के बाद 25 टू 30 डेज़ के बाद हार्वेस्ट के लिए आ जाता है। और हार्वेस्ट तीन फ्लशेस में होता है, जो अराउंड 25 डेज़ चलता है। लेकिन इवन प्रोडक्शन होने के लिए हम हर एक रूम अराउंड फोर डेज़ के गैप में फिलअप करते हैं, ताकि ओवर सारे पूरे महीने हमें इवन फ्लश मिलते रहे, इवन आउटपुट अपना मशरूम का आते रहे। तो इसलिए हर एक रूम हम चार चार दिनों के गैप में भरते हैं और इसलिए हम आपको देखने मिलेगा कि हर एक रूम एक डिफरेंट स्टेज में है और हर एक स्टेज में क्या प्रक्रिया हो रही है। तो आप अगर देखोगे तो हमारे पास दो शेल्फ्स है और हर एक शेल्फ में नौ रैक्स है टोटल और ब्रेड्थ वाइज चार बैग्स रखे हमने जो हर, हर एक बैग दस दस किलो का होता है और अराउंड ऐसे एक सेक्शन में लेंथ वाइज छः बैग्स रखे हैं। तो इस तरीके से हम पूरे रूम में अराउंड 2500 बैग्स रख पाते हैं। तो अभी हम देखते हैं केसिंग लेयर। तो इस बैग को अगर आप जूम करके देखोगे तो देख देखने मिलेगा कि ये जो पूरा नीचे का लेयर है वो है कंपोस्ट का। उस पर हम लोगों ने कोकोपिट का केसिंग लेयर डाला है जो कि मशरूम को फ्रूट होने में मदद करता है। तो ये जब लेयर डालते हैं केसिंग का तो केस रन का जो फ़ेज़ होता है वो रहता है अराउंड सेवन डेज़ का, जिसमें जो नीचे फैला हुआ फंगस है कंपोस्ट में वो केसिंग में धीरे धीरे ग्रो करने लगता है। और ये आपको देखने मिल सकता है कि यहाँ पे इस फंगस ने केसिंग में ग्रो करना शुरू कर दिया है। तो ये जब केसिंग में ग्रो हो जाता है अच्छे तरीके से फंगस, तो हम उसे रफलिंग करके अगले फेज़ के लिए रेडी कर देते हैं, जो कि होता है एयरिंग फेज़। तो ये हुआ केसिंग फेज़। तो हम आए हैं अभी रूम नंबर 18 में, जहाँ पे एयरिंग पे ले लिया गया है रूम और एयरिंग फेज़ जो है वो 15 डेज़ के लिए चलता है, जहाँ पे टेम्परेचर हम धीरे धीरे कूल डाउन करते हैं लगभग 18 से 20 डिग्री के आसपास। और जब एयरिंग फेज़ 15 दिन का कंप्लीट होता है तब हमें मशरूम, Button Mushroom सही से दिखने मिलते हैं, जो कि कट करने योग्य है। अभी हम लोग देखते हैं कि एयरिंग फेज़ में मशरूम कैसे ग्रो करते हैं। तो हम देख सकते हैं बैग में छोटे छोटे पिन्स बन गए हैं मशरूम के और अभी ये एयरिंग फेज़ चालू है। तो इस फेज़ में हम वाटरिंग करते हैं, मशरूम्स को ग्रो होने देते हैं और ये पिन जो आउटग्रो हुआ है उसे पूरी तरीके से डेवलप होने देते हैं फुल्ली ग्रोन मशरूम में।
एयरिंग फ़ेज़ के बाद क्रॉपिंग फ़ेज़ में अभी हम देख रहे हैं। तो पिन आउट ग्रो के बाद पाँच दिन लगते हैं मशरूम पूरी तरीके से डेवलप होने में और हार्वेस्ट के योग्य बनने में। और ये आप देख सकते हैं कि ये पहला फ्लश आ चुका है हार्वेस्टिंग के लिए। और मशरूम की साइज़ देख सकते हैं आप कि अभी वो फुल्ली रेडी है हार्वेस्टिंग के लिए। हार्वेस्टिंग हम लोग हर रोज़ सुबह करते हैं और सुबह हार्वेस्टिंग के बाद मशरूम पैक किया जाता है और रिटेलर्स को, होलसेलर्स को भेज दिया जाता है। तो आप मशरूम का साइज़ देख सकते हो जूम करके। और मशरूम हार्वेस्ट हम इस हर एक रूम में तीन फ्लैशेस में करते हैं। जैसे पाँच दिन मशरूम ग्रो होने में लगते हैं, वैसे ही पाँच दिन हार्वेस्ट होने में लगते हैं। और यही साइकिल और दो बार होती है जो कंप्लीट करती है हमारे तीन फ्लशेस। ये पूरे मशरूम कल्टीवेशन के प्रोसेस में आपका हाइजीन मेंटेन होना काफ़ी इम्पोर्टेंट है और कंटेमिनेशन के पॉसिबिलिटीज़ हर एक फ़ेज़ में बहुत सारी है। तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि फ़ेज़ टू में पैस्चराइजेशन एकदम अच्छी तरीके से होना चाहिए, जिसके कारण जो कंपीटिंग पेस्ट्स है, फंगाई है, वो सारे मर जाए और ग्रोइंग में आपको दिक्कत ना दे। और जब आप एयरिंग के टाइम या फिर पूरे ग्रोइंग रूम में जब लेके आते हो बैग्स को, तभी भी ध्यान रखना चाहिए कि आप हाइजीन प्रॉपरली मेंटेन करते हैं, ताकि यहाँ पे ब्लॉच या फिर वेट बबल या फिर अलग अलग टाइप के ग्रीन मोल्ड्स ऐसे ना आए, उसके बारे में आपको ख़ास ध्यान रखना है। तो इसके लिए हमें हर रोज़ ग्रोइंग रूम्स में आके अच्छी तरीके से ध्यान देना है, इंस्पेक्शन करना है कि कोई बैक्टीरिया या फिर कंपीटिंग फंगाई ग्रो हो रहा है या नहीं हो रहा है, और उसके लिए जो भी नेसेसरी दवाई है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो मशरूम जब हार्वेस्ट हो जाता है तब उसे हमें मार्केट में लेके जाना है और इसे कंज्यूमर्स तक कैसे पहुंचाया जा सकता है वो हम अभी हम जानकारी लेते हैं। तो मार्केटिंग और सेल्स के लिए अलग-अलग चैनल है। आप डायरेक्टली होलसेलर्स को बेच सकते हो, जो कि आगे रिटेलर्स या फिर रेस्टोरेंट्स को बेच सकते, आगे बेच सकते हैं, या फिर आप आपका खुद का ब्रांड बना के अलग-अलग मशरूम के रेसिपीज़ बना सकते हो और उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करके डायरेक्ट रेडी प्रोडक्ट आप कंज्यूमर्स तक पहुंचा सकते हो। आप इसके लिए सेल करने के लिए और मार्केट करने के लिए आप रिटेलर्स के साथ परिचय रख सकते हो, उनको रीच आउट करके आप रिलेशन बना के डायरेक्ट रिटेलर्स को बेच सकते हो, या फिर जो होलसेलर्स रहते हैं या, या फिर जिसे हम ट्रेडर्स बोल सकते हैं, उनके उनको रीच आउट करके उनके चैनल से आप मार्केट तक आपके मशरूम्स पहुंचा सकते हो। अभी हम लोगों ने मशरूम के क्या-क्या फेजेस होते हैं, क्या-क्या प्रोसेस होते हैं, उसके बारे में जानकारी ले ली है। अभी हम बात करेंगे इसके लिए ऑपरेशंस के लिए क्या-क्या टीम लगती है और किस तरीके से हम ये सारे ऑपरेशंस एग्जीक्यूट करते हैं।
जो स्पॉनिंग के, केसिंग के, room in, room out, watering, ये सारे जो ऑपरेशंस है उन, उनके लिए हम लोगों ने एक लेबर कॉन्ट्रैक्ट किया है और उस रूम बाय रूम बेसिस पे हम लोग उस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करते हैं और ये सारे एक्टिविटीज़ कवर करते हैं। हार्वेस्टिंग के लिए हमारे पास ऑल विमेन हार्वेस्टिंग की टीम है जो सारा मशरूम हार्वेस्ट करते हैं और पैकिंग के लिए भी हमारे पास विमेन और मेन की टीम है जो हार्वेस्टेड मशरूम्स पैक करते हैं पनेट्स में या फिर होलसेल के हाफ के जी बैग्स में, जो हम होलसेलर्स और रिटेलर्स को आगे फॉरवर्ड करते हैं और बेचते हैं। तो ये हुआ सारे ऑपरेशंस के बारे में। ये सारे ऑपरेशंस एक्यूरेटली एग्जीक्यूट होते हैं, एग्जैक्ट कंडीशंस में होते हैं, एनवायरमेंटल कंडीशंस में, कंपोस्ट सही से प्रिपेयर होता है, हार्वेस्टिंग सही से होती है, ये सब देखने के लिए हमारे पास ग्रोइंग टीम है और उसके लिए हमारे पास पांच लोगों की ग्रोइंग टीम है जो ये सारे ऑपरेशंस को ओवरसी करती है और इंश्योर करती है कि मशरूम्स को सही एनवायरमेंटल कंडीशंस में और सही तरीके से सही टेक्निक से एग्जीक्यूट किया, एक्टिविटीज़ को एग्जीक्यूट करते हैं। तो हमारे 18 रूम्स के ग्रोइंग रूम सेटअप में हमारा पर डे कैपेसिटी है अराउंड 1.5 टन्स टू 2 टन्स और ये जो हार्वेस्टेड मशरूम है हम लोग 1.5 tons to 2 tons every day retailers को बेचते हैं, होलसेलर्स को बेचते हैं और अलग-अलग साइजेस में बेचते हैं। कुछ हाफ के जी के बल्क पैकेट्स में बेचते हैं और कुछ पनेट्स में ready for consumers, ready for retailers के वेरिएशन में साइज़ में बेचते हैं।